अब अध्यापक बनने के लिए हम क्यों लिए जांना चाहते हैं बाबा जी से हमारे समाज तुप drawer तह उसर हमाई मुखमांती तुप याय है तुपomination안िय नहीं हुय करते थे आपकी अवाज को उठा गा TU और चेटें दरना को धार देने क्या शक्ता है ने पालियमेंट में जाऊंगा आपकी आवाज को उठाऊंगा जब यह मुखमंत्री बन गया तो हम लोगों की बात नहीं सुनते हैं आज हम लोगों गोरतपुर के सांसद हुआ करते थे हमारी दरी पर आकर के बैट करके मान दि हम आप की लड़ाई लडएंगे अरे दस साल हो रहे हो कह रहे हैं की प्योडा समझ दे तो फ्र पिवल पर एक्शिन कुन्हें डार्य कि पदा है क्या हमनों सुन की है कि जातिक प्रशनिया क्या है क्येवल बाबाजी की मंसा सही नहीं है वाभा जी मंसा साप कर लें और सिछ करते थे केंदर तक आपकी पगर्टी उन्होंने सीदेश हाथ उठा के आप लोग चिंता ना करें आप तीन महीनी के अंदर भी चल पर निकाल के कोई नीकोई निकालेंगे कि आप आप देखें हिंदुस्तान टीवी जोड़ा जब मौझूत है रहाता नहीं लगनों कि कोगाटन पर आप दिससे आपको जानते होंगे आज चिक्चक दिवस मनाया जाता है देश के पहले उप राश्पती डॉक्टर सरपाणी राधा किशनन धी और दित्ते राश्पती जो जन्दिन था वो अपना जन्दिन है वो चिक्चक दिवस गुरूब मनाते थे और वहीं दूसरी दावाद दूसरा नजारा देखनों को म पर जो है बेतनमान पढ़ाया जाए प्रशी्षित बेतनमान दिया जाए हम जिस स्कूल में पढ़ाते हैं उस उसी स्कूल में जो है निमिच सिच्छक पलगए और हम होई काम करके दस ख़शार को दिया जा रहा है क्यों भाद ब्यद्बाव कर रहे हैं सरकार हम भी कि हम कमेटी बना के आपका प्रस्ता जो है कि आप लोगों को सामने पेश करेंगे बताएंगे क्या हो रहा है लेकिन आज तक कई बार धरना दिया गया कई बार कमेटी बने उनकी लेकिनाज तक फिर सरकार जूट जूट वादा करती है और कुछ नहीं कर रही है यह बताए कि कार जी तो समान चीचर इतना लिया जाता आप लोग से सारे ठीक है फिर वेतन में भेदभाव और शिक्षा मित क्यों कहा जाते हैं आप तो महंत हैं हो सकता है बच्चे कुछ गलती कर दिये हों तो किसी दोचार के गलती के कारण पूरे प्रदेश के उन्हें दो लगी सजातो महात्मा को सोभा नहीं देती है हम लोग कितना बरदास्त करें यहीं सांसत थे गोरखपुर के सांसत हुआ करते थे हमारी दरी पर आकर के बैट करके मांद योगी आदित नातिजी ने कहा था कि आप लोग हिरास हतास नहूं हम आपकी लड़ाई लड़ेंगे आपकी लड़ाई में पूरा सहयोग करेंगे हम सरकार से लड़ेंगे बहुत सारे रास्ते हैं आप लोग मौत का रास्ता मत अपनाईए यह सारे बातें दिलासा तब दिये थे जब आप सरकार में नहीं थे आप भी पक्ष में थे आप सांसत हुआ करते थे केंदर तक आपक चंदिया था आप महात्मा है उस बचन को याद करिए मोदी जी को याद कराइए हम बनारस में बनारस में उन्होंने सीरे हाथ उठा के कहा था कि आप लोग चिंता ना करें कोई रास्ता निकालेंगे आज किते वर्ष हो गया पूरे पूरे साथ साल साथ वर्ष हो गया है हम लोग इंतजार करेंगे वंतिम समय तक कम से कम यह तो बताने लाइक रहेंगे कि मां दियोगी आदितनाती इतने बड़े अब कुछ नहीं कहेंगे आगे कि अब है ने खुद बताए कि साथ वर्ष हो गया और अभी तक मामला संग्यान में लिया ऐसा नहीं हो सकता कि उनको पता नहीं हो लेकिन क्या कारण है क्या कारण कुछ भी हो लेकिन हम लोग को जो अब जो उम्र का पड़ाव आया है कि हम लोग इस साल इसमें हम लोगों ने अपना समय बरबाद कर रहे हैं लेकिन सरकार सुन नहीं सुन रही लेकिन हम लोग बार बार यहां करके सरकार का ध्यान आक्रश्ट कर रहे हैं कि सरकार हम लोगों की सुने हम लोग भी एक सम्मान जनक बेतन पा करके अपने जीवन जो हमारा परिवार है उसका निर्वहन हो सके हम लोगों का 10,000 में कुछ भी नहीं पूरा हो पा रहा है ना माता पिटा की दवाई पूरी हो पा रही जो है हम रोग दौर में दस दार में कुछ नहीं हो बाता है यह बताइए कि आप कहां से आए जिला जहांसी से आया हुआ हूँ विगत उनीश्य निन्यान में इस पौदे को इसी सरकार ने लगाया था तो जब हमां उत्राखर्ण उत्रपरदेश एक था मदर बोड एक था दो इसके पूर में पहले समझ कमेटी बनी थी उसका भी कुलासा नहीं हुगा उसके बाद पर अभी जो अक्टूबर में धन्ना हुगा फिर एक समीती बनाई गई है आज तक उसमीती को ओपन ने किया गया है 10,000 रुपे में आज हम लोग किस तरह से अपना परिवार पाले यह तो हमाँ समझ में नहीं आता है अगर हम किसी क्या सरकार हमेशा यह कहती हमने 3500 बढ़ा के 10,000 कर दिया है जो कि सचा ही है कि हम लोगों को 40,000 मिलता था और 10,000 रुपे दे रही है कैसे हम अपने बच्चों को पड़ा लिखा जागे इस मेहंगाई में इस मेहंगाई की दौर अगर हम किसी के हां भी कार करते तो साया दे कोई भी हमारा जो है विगत साथ सालों में एक रुपे नहीं बढ़ाया गया है जो कि महंगाई 50 गुना बढ़ी है जब आलू की रेट पचास रुपे किलो है उसके बाद हमारा मांदियो उतना दिया जा रहा है हम मानिय मुखमं मुखमंति जी जब हमारा समाज रतुपा था और कहते हैं धरना को धार देने क्या हो सकता है मैं पालियमेंट में जाओंगा आपकी आवाज को उठाओंगा जब यह मुखमंति बन गया तो हम लोगों की बात नहीं सुनते है आज हम लोगों मुखमंति जी से अच्छी पीड किया है कि हमारा बोट वेंक रहνη है हम किसी काप रही है हम लोग मजबूर हो चुके हैं १हल सब ठीक नहीं सवाल मुकमंतरी जी लिए जाते हैं और कई भार आप लोग आब जुखके थो एक फुम कैह रहे हैं। हमारा कहना कि नियार क्या जाए हमारे साथ नियारी होना चाहिए और इस तरीके के जिसे घ्म होना कर दों यह मानने 10,000 मिला है मामला मुकमंत्री के संग्यान में जब अधिखारी नहीं सुनना है तब इतने साल से आप लोग यहां पर धन्ना कर रहे हैं तो कमसकं मुकमंत्री को इसमें आप खुद भगल कर देना चाहिए और आप लोग की जो माँगे उसको करना चाहिए और सबसे प मेरा जिला है कुषिनगर से और आज तक 10 साल कारेकाल हो गया कई बार उन्होंने का मैं एक पीड़ा आपकी समझ रहा हूं समझ रहा हूं आपकी दर्द को मैं समझ रहा हूं लेकिन तो आज मेरे माबाप बुढ़े हो चले आप पुली बतारे दस साल हो रहे हैं कि पीड़ा किये हम लोग समझे नहीं सुने नहीं देखे भी लोग हैं सर यह बताईए कहां से आया मैं डिस्टिक बिजनौर से हूं सर कहां पर काम कर रहा हूं अभी सर मैं प्राद्मिक विद्याले कर मस्खेड़ी में उन्हें जवाबाद ब्लॉक कितने साल से करते हैं लगवक बीस सा बड़ी संख्या में लोग आ हैं मंच आपका बैठा हैं पदकारी बैठे हैं लेकिन क्या कारण है कि इतनी बड़ी संख्या होने के बावजूत भी सुना नहीं हो रहे हैं मगर सर एक बात में जरूर कहना चाहूंगा हमारा समयजन 25 जॉलाई 2017 को सुप्रीन कोर्ट द्वारा कोड करते हैं मगर सर अभी लाबाद आए कोड ने दिसिजन दिया यह नहीं है जहिसा की बड़े भाई ने कहा पचेश जुलाई 2017 को हमारा समाजन द्वा निरस्त हुआ लगी पचेश जुलाई 2017 को जो समाजन निरस्त हुआ मानिये कोड़ नहीं कहा था कि आप इनको लेजा इनको समायोजन से पूर्व की इस्तिति में एक निट समायोजन की पूर्व की इस्तिति में इनको रखा जाए मैं आप से पूछना चाहता हूँ आपके माध्यम सरकार से पूछना चाहता हूँ तो आम इनके बड़े अधिकारियों से पूछना चाहता हूँ क्या समायोजन की कि आप इनको चाहें तो समायोजन से पूर्व की स्थी हमारा वही समानकाय का समान वैतर पर सिक्षण हो सकता है हां लेकिन हम को कहां ले आगे खड़ा कर दिया हम आज तक यह नहीं समझ पा रहे हैं यह बदाइए कि कहारी तो समान टीचर इतना लिया जाते हैं कि बताइए कहां से क्या नाम है मेरा नाम होसराम सिंग है मैं जिलाभी नोर से बिलोंग करता हूं और हमारा दुख-दर्द यही है कि हमने उस समय संख्या जौ है बहुत कम थी और हम लोग जितने भी थे अपने मेहत हैं से क्या नाम है इसान राका पती बट जन्पत्だी उ concern कि यूपी टेट के लिए वहां से क्यों रिजेक्ट हुआ था कोट से हमारा समायोद्यन आज हम 6-6 बार यूपी टेट का इध्याम क्वालिफाई हैं सर तीन तीन थो बच्चियां है 45-50 साल के हम लोग हो गए हैं अब बताइए बाबा जी से क्या कहें हम कई बार कम से कम 10 बार फालो कर रहे हैं सर। अब आप बताईए कि क्या कौन सी योगता लाया अध्यापक बनने आप मानते हैं ना कि योगी जी अगर चाहें तो होस्ता है बेल्कुल अब लोग मेडिया वाले हैं सर अब आपकी आवाज बरावर उठा रहें नहीं सर आप गिने चुने चैनल वाले उठा रहें सर और सुनिये और आप समझें कि यूपी टेट सीट सब कुछ क्वालिफाई करने के बाद हम लोगों को ऐसे छोड़ दिया गया देशाजार मित्र ह हमारे बीच के साथ याद तक कतम हो गए तो हम बाबा जीसी एक चीज कहना चाह रहे हैं अब कि मेरे संपूर समर्पड को जब मेरी कमजोरी कहकर मेरा पूजित पासार हसा तो रोखन पाया मैं आशू उनसे मैं बार-बार निवेदन कर रहा हूं महोते कि हमारा समाय हमारे ल क्रशिचित लोगों को रखे हैं हमारी सीट पर कब्या कराएं हम नंबर है अप देख लिजिए अभ अध्यापक बनने के लिए जानना चाहते हैं बाबाजी से कि अध्यापक बनने के लिए कौन सी योगता हमें रखनी होगी। हैं आज दुर्भाग इस बात की रही कि जितने भी संगठन हैं जब हम से सहोग लेना होता है तो हमें तो सहोग में ले लेते हैं लेकिन 25 जुलाई 2017 से किसी भी संगठन ने किसी भी जाके मात्धिम से कभी यह सरकार से नहीं कहा कि संग 2017 से 2024 तक एक रुपे की महँगाई बढ़ी हो तो इनके मांदे में भी विर्दी करें फिर मैंने कैसे मानू की हमारा सहोग करें यह तो क्यों मेरे मंच पर बैठने के लिए मंचा सीन बनने के लिए पहली बात दूसरी बात है कि सरकार जो तमाम पोपो गुंडा कर रही हैं हम उन इसे बताइए जिनको आप लोगों ने आगे कर रखता कि वह आपके आवाज उखाए और आप बता रहे हैं कि वह तो अपने मंच से चलिया हमारा जो है इक ही प्रतमिद है जिसका नाम है शूकमार सुक्रा और सुक्मार सुक्रा के में आया है अब वह जिन्हें चाहें उन् ने कहीं मुखमंत्री को आगेवल के करना चाहिए लेकिन कभी उनकी है करना नहीं चाहते हैं कि हमको उन्होंने समाज बादी बता दिया अब लेकिन जब उनकी गायी पर कभी भी भाजपा घंडडा नहीं लगी अब उनके गायी पर तिरंगे का जंडा लगा बाजबा की पैदा करना हमारा धर्म होता है यह बच्चा जो शिक्षामित रूपी बच्चा है यह भाजबा की पैदा को ही संतान है मान लीजिये कुछ समय आपका खराब चला आप अपने बच्चे का ध्यान न दे पाए किसी और का समय आपके बच्चे का भाजबा की मुख्य मंत्री जी है मैंने बता दिया कि बच्चे का ध्यान दे हमारा ध्यान दे हमारी परवश्च करे अब ध्यान तो नहीं दे रहे हैं उनको देना चाहिए जी हां तो जैसे आब ने सुना कि इनका कहना थे कि सिच्षा मिन्तो लोगों के साहओ कर तो और मखमनट्री के सुछना चाहिए घाल समय हमारा शाहिद आप देखते इंद् त смогे मजा गङए